नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त ललित कुमार। दोस्तों, जो आज का वीडियो लेके आया हूं, मैं उन कन्याओं के लिए, बहनों के लिए, बेटियों के लिए लेकर आया हूं जिनकी शादी में किसी ना किसी प्रकार की अड़चन आ रही है, जिनकी शादी या तो होकर टूट जाती है, उनके माँ-बाप उनके लिए रिश्ता देख देख कर परेशान हो गए हैं, लेकिन उनकी शादी नहीं हो पा रही, किसी ना किसी प्रकार की अड़चन उनकी शादी में आ जाती है। तो दोस्तों, अगर आप लोगों के साथ इस प्रकार की कोई भी दिक्कत आ रही है शादी ब्याह से संबंधित कन्याओं के लिए, लड़कियों के लिए, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट सिद्ध होने वाला है। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको एक ऐसा अद्भुत और दुर्लभ मंत्र बताऊंगा जिसे पढ़ने के बाद आपको इन सब चीज़ों में फ़ायदा मिलेगा, और इसके साथ एक ऐसा उपाय भी बताऊंगा जिसको करने के बाद आपको पूर्ण रूप से लाभ मिलेगा। दोस्तों, तो दोस्तों कॉपी और पेन लेकर तैयार हो जाइए, क्योंकि ये मंत्र आपको नोट करके रखना है। समय को ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए सीधा चलते हैं मंत्र की ओर। देखिए, मैं धीरे धीरे बोल के मंत्र बताता हूं, आप नोट कर लीजिए। हे गौरी शंकरधारी वे माँ कुरु कल्याणी कान कांता सुरलुभाम। दोबारा सुनिए, हे गौरी शंकरधारी वे माँ कुरु कल्याणी कान कांता सुरलुभाम। देखिए, जिसको भी इस मंत्र को पढ़ना है उसे सोमवार से ये मंत्र शुरू करना है, क्योंकि अभी सावन चल रहे हैं तो ये समय इस मंत्र को शुरू करने के लिए बहुत ही अच्छा है। इस समय में आप किसी भी दिन से इस मंत्र की शुरुआत कर सकते हैं। सोमवार से करेंगे तो बहुत ही बेहतर रहेगा। अब मैं इसके साथ एक उपाय जोड़ने वाला हूं जिसके साथ इस मंत्र के आपको और भी अद्भुत परिणाम देखने को मिलेंगे। आपको क्या करना है, एक लोटे में जल लीजिए, उसमें थोड़ा कच्चा दूध डालिए, थोड़ा सा आपको उसमें केसर डालना है, थोड़ी सी हल्दी डालनी है, और इसके बाद आपको इसको शिवलिंग और पार्वती माता पर चढ़ा देना है और उनसे ये बोलना है मंत्र जाप करते हुए कि हे शंकर भगवान, हे गौरी माँ, जिस प्रकार मैंने आप पे मीठा जल चढ़ाया, इस मीठे जल में आप अपनी इसमें आप या तो शक्कर मिला सकते हैं या मिश्री मिला सकते हैं। और शंकर भगवान से और गौरी माता से ये दुआ मांगनी है आपको कि हे भगवान, जिस प्रकार मैंने आप पर ये मीठा दूध चढ़ाया, इसी प्रकार मेरे जीवन में मुझे एक ऐसा वर दीजिए जिससे मेरी हमेशा बने, किसी प्रकार की उसके साथ दिक्कत ना आए। तो दोस्तों, ये था मंत्र और ये था उपयोग। इसे आपको करना है, इसको करिए। अगर आप बहुत परेशान हो गए शादी ब्याह के मामले में तो एक बार इस मंत्र को भी ट्राई करके देखिए इस उपयोग के साथ। दोस्तों, ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो इसको अपने दोस्तों तक, बेटियों के पास, बहनों तक, रिश्तेदारों तक पहुंचाइए ताकि वो फ्री में इस वीडियो का लाभ उठा सकें।
दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अभी तक मेरे चैनल Lalit Jyotish samadhan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। चलिए दोस्तों, इसी के साथ मैं आपसे विदा लेना चाहूंगा। नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम।